वेल हलो गाईज, क्या सवाब साब, I think आप सब बहुत ही बड़ीया होगे तो गाईज, आज का जो हमरा कंसेट होने वाला है, वह डेविल विंक्स के ऊपर होने वाला है और गाईस इसका जो एड़ेटिंग मैंने किया है वो एड़ेटिंग मैंने पोस्ट कर दिया है मेरे Instagram ID पे तो आगर आप लोग मुझे Instagram पे follow करते हो तो सायद आप लोगों ने देखे लिया होगा अगर नहीं करते हो तो यहाँ पर मेरा Instagram का handle दिख रहा होगा आपकी mobile को यूज़ करके Pixar application को यूज़ करके तो वीडियो को पुरा end तक जरू देखना आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि आप इस टाइप का एक धाशु एरेटिंग कैसे कर सकते हूँ वीडियो बहुत ही awesome होने वाले वीडियो पुरा end तक जरू देखना अगर आपका वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरू कर देना तो चलो यार लेट्स बिगेन इस एरेटिंग को करने के लिए जैसे कि मैंने आप लोग को बता है कि हम pixart application का यूज करेंगे तो pixart application को मैंने यहाँ पर open कर लिया है और जो background में इस editing के लिए use करूंगा उस background को मैं सबसे पहले याब पर open कर लूंगा तो यहाँ पर जो background था उसको मैंने यहाँ पर एड़ कर दिया है उसके बाद हम जाएंगे यहाँ पर add photos में तो सबसे पहले हम आड़ करेंगे वह है wings को हम यहाँ पर add कर देंगे तो करने के बाद यहाँ पर एक जो है मॉडल का फोटो जो मेरा फोटो मेरा कट आउट वो में यहाँ पर एड करूंगा तो आप भी बहुत ही अच्छी तरीके से आपकी फोटो की बैक्ग्राउंड को रिमूब कर लेना उसके बाद ठीक इसी पोजिशन में आपको एड करना है ज उसके बाद जो भी फेस को स्मूथ करना है वो वगयरा आप सब कुछ कर सकते उसके बाद आप कट आउट करोगे तो जब आप फोटो को आपकी बैक्ग्राउंड के साथ लगाओगे तो अब देख सकते हो जासे कि बहुत ही अच्छा मैच कर रहे हैं सबसे पहले देखो इसके बाद हम जब रिटाचिंग करने के लिए फिर से जाएंगे लाइट रूम में तो वहाँ पर क्या होगा कि हमको ज्यादा एडिटिंग ज्यादा रिटाचिंग करने की कोई जरूथ नहीं होगी और हमारा फोटो जो है कम रिटाचिंग के बाद बहुत ही अच्छा पर फोटो देखो और जब मैंने स्मुक मास्क या पर एड़ किया तो बहुत ही धाशू लग रहा है उसके बाद हम फिर से जाएंगे एड़ फोटो में उसके बाद जो विंक्स का जो रिफ्लेक्शन है जो हमारा जो बैक्ग्डाउंड में मून है मून का जो रिफ्लेक्श होगा है तो आप उसकोनेघी आपको जाना पढ़ेगा या पर ट्रॉ टॉल कंदर और आप जो हेड होगा उसके हिसाब से सर होगा उसके इसाब से आपको एढ्येस करना है ऐसा नहीं कि मैंने एड कर दिया जो वह आपके सरपभी एड हो जाए या पिर जो कंदा है वह आपको खुद से वह जो रिफ्लेक्शन है उसको एड करना ठीक है तो यह जरूर से ध्यान में रखना उसके बाद हम जाएंगे फिर फोटो में एड फोटो में जाने के बा भुद रहा है यहां तो यसको आपको सबसे पहले घारँ करना होगा नहीं तो सबसे पेहली नहीं जबसे लैस्ट में मैं और यही इस फोटो का असली लूइस फोटो में और कुछ भी एड करने के लिए है नहीं तो हम जाएंगे यहाँ पर डॉटल के अंदर और यहाँ पर त्री डॉट को उपर किलिक करके इसको सेव कर लेंगे तो हमारा जो फोटो होगा हमारी मोबाइल में सेव हो जाएगा उसके बाद इस फोटो को हम रिटाचिंग करने के लिए ओपिन करेंगे लाइट्रूम एप्लिकेशन सो आभी जिस फोटो को हमने फिकरत में एडिट किया उस फोटो को मैंने यहाँ पर आड कर लिया है और मैंने पहले से एक है कि याप पर लिखाए तो इसको मैं जस्ट यहाप पर क्लिक करूंगा और जो करा ग्रेडिंग है वह यह पर एड्ड हो जाएगा ठीके तो यह पर कर देंगे डन तुछ आप देख सांथ तो बहुती बड़िया तरिके सागे से यह जो अरिटाचिंग यह आवाण हो चुका और बहुत हासुरह देख सकते हो यह विड़ोर है यह आपटर बहुत ही कमाल का लग विड़ों सेव गरम एकसितने लिएट रीड़ करना है और जाना फूर्ट ऐस उपर और जितने हाइस्ट आप करना चाहते हो उतना हाइस्ट करके आपको यह पर तिक को पर किल्क कर देना है तब कि जो फोटो होगा एक दम सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी है उसको भी दावा देना और आपको उसकी नौटिविकेशन तुनात मिल जाए तो चलो जार मिलते एक नहीं और आसम वीडियो साथ तब तक के लिए बाई